राजभवन के समक्ष लगतार पिशले कई महीनों से अगर हम बात करेंगे तो अलग-अलग संगठन जो है वो आंदोलन कर रहे हैं और इस आंदोलन को यहां पर तमाम लोगों से मिलने के लिए यहां पर अमर बावरी जी पहुचे वे हैं हम लोग सीधे इन से बातचीत करते ह अब तो सदन के अंदर एक पुलंद आवाज जो हम लोगों को देखने को मिल रही है आप सान्य नीती के मुद्धे पर भी बोल रहते हैं लेकिन आज आप लोग यहां पर मिलने आये हैं पंचायत सची वाले स्वहिंग से सबसे लंबे समय से यहां पर बैठे हुए धरने मे अब ही स्वहमश्यवक लगबग 163 दिन उसो बाट हुए है और वे लोग हैं जिनोंने पंचायत में जो गरीब कल्यान की जो जनाए भारत सरकार और रजसरकार ने चलाई थी उसको किर्यानिवित करने में अपनी महती भूमिका ने बहाए हैं आज ज़दी परधान मंतरिया कारियों को अंदेखा करते हुए सिर्फ राजनीति के कारन इसह इसके कारन की कि निवकिती प्टी पूरवरति रगवर्दात जी की सरकार ने बहाएक सरकार ने की थी इसलिए उस निवक्ती को जो रोजगार देने का काम किया है उसको पाप के रूप में देखते हैं वो कहत समझती है कि वाउं को रोजगार देंगे तो उनके लिए पाप के समानों सर यहां पर टेट पारहा सिक्षक भी मौजूद है टेट आप लोगों कि सरकार ने भी नहीं लिया दै जिसका भुकतन कही सरे अभी अभी अरफियर्थी अभी परिक्षा नहीं कर आई है उसका भी नत जो अभी धर्णा पर है उनके लिए जो बैधानिक जो रास्ता है वो आपने जो है महादिवक्ता ने जो उनके प्रामर्स जिसके आधार पर कई इस राज सरकार ने लिये हैं तो महान विद्वान महादिवक्ता के जो प्रामर्स है उसके आधार पर तो इस सरकार चाहती तो ए का और अदिकार देना चाहिए इस विश्यक को लेकर के भी हम लोग विजान सभा के अंदर जाएंगे और मैं आपके माध्या में से तमाम लोग आस्वस्त करना चाहता हूं जब भारती जनता पार्टी के सरकार दोजार चौबीश में वापस आएगी तो इनके तमाम तरह के जो परिशानियां उसकों लोगों को दूर कर देंगा वादा नहीं बन कर जाएगा एक बर फिसे क्योंकि लोग अल्रेडी ठगा हुआ मैसूत कर रहे हैं तो यह आप लोगों के द्यारे में सफिक चुनावी बागी कोई नहीं कर सकता है तो यहां पर जो भी होगा वह भारती जंता पार्टी ही करेगी हमन सुरीन सरकार के स्नीन में सोई है यह फिलाल नहीं समझ पा रहे हैं फिलाल इस खबर में मारे साथ इतना ही सही होगी अरवन के साथ में पूझा दू बिलाई विंडा राची